पाकिस्तान के क्रिकेटर्ज वो हो करंट या वो एक्स क्रिकेटर्ज हो यह मैंने देखा है कैमरा देखकर नहीं यह पोदल जाते हैं ये तो उन्होंने बड़ी शांदार बात की थी कि पाकिस्तान की क्रिकेटीम से सारी दुनिया डरती है उसके बाद उसी किताब पाकिस्तान नामा का या क्रिकेट की तारीख का बेताज बादशा पाकिस्तान उसी के अगले सफ़े के उपर अभी ताजा तरीन उन्होंने बियान फरमाया कि हमारी फिल्डिंग आउट कलास है पाकिस्तान दुनिया की बेतरीन फिल्डिंग साइट है और न्यूजिलेंड और वेस्ट इंडीस दोनों से जादा अच्छी फिल्डिंग करते हैं गर्मी पता नहीं जादा पड़ रही है अब ताविश से पूछना पड़ेगा कि तुम अपने स्टूडियो में इसी वेगरा नहीं लगाते हैं क्या दिक्कत है भाई अच्छे खासे पैसे कमारी हो यसी वेषी तो लगालिया करो अभी इमाम को गर्मी लगी इमाम ने गर्मी में गरम जयन केसाथ बता नहीं ए क्या बोल दिया वेस्टर नीज बोलते तो फिर भी चलो होता हैं दो कि मैं वेस्टर नीज वाली फेवर में भी नही हूँ भई यह तुम कहतें के नारोवाल 11 इनसे जादा अची हम फिल्डर्ज हैं तुम कहतें के बहाईसाभ पतो की प्रेंस 11 उनसे जादा अच्छे फिल्डर हैं तुम कहतें शोर कोट पैंथर्ज उनसे बघए पत्थर साइड हैं रख लिया भाई न्यूजिलेंड बोल कर तो तूने हमारे सीनों के ओपर इमाम के टू रख दिया है इतना तो हमारे दिल का साइज नहीं है जितनी बड़ी चटान तूने यह स्टेटमन्ट देकर बोल दी है यह वल्टी टॉंटी में फिल्डिंग देखी है छोड़ दो सारी चीज ने हैं वल्टी टॉंटी में फिल्डिंग और पंट के तीन कैच आपने एक मैच में ड्रॉप की हैं तीन कैच क्रिकेट में रिटन तो नहीं लेकिन एक रूल है कि हाथ से लगा तो कैच है लेने ही लेना है जो मर्जी हो जाए यह वाइटेलिटी ब्लास्ट हो रहा है UK के अंदर, England के अंदर, सारों को मैं एक चीज बताता हूँ, कुछ ने तो देखा होगा definitely मेरी तरह के हैं जजबाती वो मतलब out of mind type cricket fans उनको हर तरह की क्रिकेट देखनी होती है, मार्नस लेबुशे ने एक कैच की है, वाइटेलिटी ब्लास्ट में अभी कुछ दिनों पहले कोई किसी मैच में, वो कैच जाकर देखें, बी ग्रेट नहीं कर रहा है, हकीकत ब्यान कर रहा हूँ, मुझे नहीं याद पड़ता मैंने पाकिस्तान की क्रिकेट में इस किसम का कैच लास्ट टाम कब देखा था, honestly speaking, एक अच्छा कैच जो मुझे इन मेरी recent memory में आता है, वो शायद अफरीदी का है, जो उसने सैमी फाइनल में शायद लिया था, न्यूजिलेंड के अगेंस्ट सैमी फाइनल ली था न, हाँ, किस का था, स्टायरिस का था, वल्टी ट्वटी में, 2009 में, वो पीछे भागते वे जो कैच लिया था, मुझे शायद अफरीदी का एक वो की टिप्स लेकर निकल गई, उनको भाई टाइम लगता है, एज फेक्टर वो स्लिप में तुम लेगोंने उनको खड़ा किया वे, खुदा का खोफ करो, उनको तो तुमें बाई साब ग्राउंड के अंदर चारपाई देकर बिठाना जाईए, वो ताउजी है हमारे, उनकी इज़त करो, रिस्पेक्ट करो, रिस्पेक्ट नहीं करते हो, बड़ों की बद्वा लगी है, इसी वज़ा से वर्ल्टी 20 के पहले राउंड में बाहर हो गयो, स्लिप में खड़ा किया हुए, यार इस सुमर के बंदे को अंदाजा करो, कोई है तरीका, अब जारी बात है, जब एज लगेगा, एज तो तेज आता है, एज इतना तेज आता है कि रिशब पंट ने अभी रिसेंट ली बुमरागी के बॉल के उपट के ड्रॉप कर दिया, ये किस के, बंगलादेश के कैस्ट जो मैश था, उसमें, वो उसको एज लगी, इतना तेजी से फ्लाई किया कि रिशब पंट के, आला कि वो अच्छा खासा विकट की पर है, तकड़ा विकट की पर है, रिशब पंट, लेकर रिशब के हाथ नहीं पहुंच सके गलब से लगी, ठक करके बाए, इधर आपने इफ्तखार चाचा को स्लिप में खड़ा किया बता, बाइद ताइम उनका ह अच्छा रहा है, एज निकल गया, थोड़ा सा इधर होती ना मेरे पास, मैं कुछ ना कुछ कर लेता, मैं यूँ करके उखाड लेता उसके आज को, पकड़ लेता, पलक कर लेता, कुछ कर लेता मैं, लेकिन वो थोड़ा सा मेरी रीच से दूर थी, हमारी फिल्डिंग का क्योंकि फिल्डिंग डिरेक्ली लिंक होती है आपकी फिटनेस के साथ, इसी चीज़ के जवाब में शायद इमरान नजीर ने ये का था, कि हमारी फिटनेस का प्रॉबलम है, भाई, बहुत बड़ा, हम लोग फिटनेस के उपर वो नहीं करते काम, उग्जेम्पल उसने दि करो, नवीन को देखो, गुल्बदीन नैब को देखो, सारी चीज़े छोड़ो, गुल्बदीन नैब यूँ करता है तो जितने उसके डोले बनते हैं, मेरा ख्याल है मेरी रान की उपर इतना गोश्ट होगा जितने गुल्बदीन के यहां पर डोले बनते हैं, और उस मतलब गुलबदीन को आप देखो आपको पता चलता है कि यार ये स्टॉंग बिल्ट बंद है ऐसे ही है ना मतलब जिसम शिसम सबसेट अलीन नहीं है मतलब पतला नहीं है He has a good body सर वो डाइवें मार मार ऐसे कैच ले रहा होता है आप गुरबाज का कैच चेक करें आप देखते हैं भाई वो फिटनस में किस लेवल की उपर है आप अपनी फसिलिटीज देखें शरम आनी चाहिए यार शरम आनी चाहिए उनके पास आपके लेवल की फसिलिटीज नहीं है लेकिन उनकी fitness वो fitness freaks हैं भाई, fitness freaks जिसको कहते हैं एक एक उनका एक बली यार नभी भाई को चेक करो यार 40 टपने वाले हैं वो वो 40 को टच करने वाले हैं लेकिन उनको देख कर लगते हैं उनकी fitness टेक करो भागते दोडते each and everything उनका भी best चल रहा है बेतरीन जा रहे हैं वो, तो fitness हमारा बहुत बड़ा problem है और पता नहीं है माम ने किस हिसाब किताब में, इम्रान रजीर ने बिल्कुल ठीक है दुनिया की बेतरीन feeding side बनना है न तो अपनी fitness ठीक करें ये कुछ रच साथ टाइम पहले तक पाकिस्तान की at least catching बहुत अच्छी थी अब तो catching भी बड़ गई है हाँ, catching हमारी बहुत अच्छी थी हमने बड़े जिसे कहते हैं अब ये कुछ दो-तीन साल पहले या चार साल पहले की बात होगी हमारी catching बहुत अच्छी थी हम टॉप पर थे catching में अब आप ना fielding में कहीं पर है ना catching में कहीं पर है तो उस पर ये statement दे देना कि हम दुनिया की सबसे अच्छी fielding side है ये इमाम घर में ही मेरा खाला cricket खेल खेल करना अपने तज़िये बना रहा होता है केसी ने कोई single-handedly plaster की gain से catch पकड़ लिया तो हम बहुत अच्छी fielding side है ऐसे नहीं होता भाई मेरबानी कर यार हाथ होला रखा करो यार लोग देख रहे होते हैं आगर यहां पर justification देनी पड़ जाती है हम लोगों को कि नहीं गर्मी बहुत जादा थी सठे आ गी है ऐसी बात नहीं है चलो इस वीडियो में इतने अपना बहुत ख्या लखना नेक्स वीडियो में मुलकात होगी पीस आउट